हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? तो जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स है यानी final Accounts है सोल प्रोप्राइटरशिप फर्म का, उसका फर्स्ट पार्ट हम लोगों ने देख लिया, जिसके अंदर हम लोगों ने देखा ट्रेडिंग अकाउंट कैसे बनाते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट कैसे बनाते हैं। आई होप कि आपने उन सबका फॉर्मेट अच्छे से लर्न कर लिया होगा। तो आज की क्लास के अंदर हम बात करेंगे बैलेंस शीट के फॉर्मेट की कि बैलेंस शीट कैसे बनाते हैं, और उसके बाद आपको क्लास दो अच्छे अच्छे क्वेश्चंस कराऊंगा जो एक्चुअली में क्लास दिल्ली यूनिवर्सिटी के जो फर्स्ट सेम के एग्जामिनेशन में पूछा जा चुका है। तो ध्यान समझना, क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है और एंड तक देखना, क्योंकि अगली क्लास के अंदर मैं आपको विदाउट एडजस्टमेंट के कुछ और क्वेश्चन कराऊंगा और देन उसके बाद हम लोग चलेंगे क्लास एडजस्टमेंट के टॉपिक पे और एडजस्टमेंट को डिटेल में समझेंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे देखो, जब भी बैलेंस शीट की बात उठती है, जब भी हम बात करते हैं बैलेंस शीट की, तो वैसे आप सबको पता है कि टी फॉर्मेट में यानी कि वर्टिकल सॉरी हॉरिजॉन्टल फॉर्म में बैलेंस शीट बनती है। इधर साइड हम लिखते हैं लायबिलिटीज को, इधर साइड लिखते हैं हम असेट को, मतलब राइट हैंड साइड जो है वो असेट का है और जो लेफ्ट हैंड साइड है वो लायबिलिटीज का है। ये बात तो क्लियर है, लेकिन हम जब भी बैलेंस शीट बनाते हैं, जब भी हम बैलेंस शीट बनाते हैं तो हम दो तरीके से बना सकते हैं। लिक्विडिटी के ऑर्डर पे बना सकते हैं, इन ऑर्डर ऑफ लिक्विडिटी, मतलब जो असेट सबसे ज्यादा लिक्विड है, जो सबसे जल्दी कैश में कन्वर्ट हो जाता है, हम उसको सबसे पहले लिख देंगे, और जो सबसे लेट में कैश में कन्वर्ट होगा हम उसको सबसे लास्ट में लिखेंगे। यानी कि लिक्विडिटी के बेसिस पे जो जितनी जल्दी बिक जाएगा, कैश में परिवर्तन हो जाएगा, कन्वर्ट हो जाएगा, उसको सबसे पहले लिखेंगे, और जो जित, जिसकी लिक्विडिटी कम है जिस असेट की, उसको नीचे लिखते चले जाएंगे इन ऑर्डर ऑफ लिक्विडिटी। दूसरी जो चीज है in order of class permanence, यानी कि जो चीज परमानेंट है उसको हम पहले रखेंगे। लाइक फिक्स असेट हमारी परमानेंट है, उसको हम नहीं बेचते, अपने लिए रखते हैं, तो हम उसको सबसे पहले रखेंगे। इस बेसिस पे बैलेंस शीट बन सकती है। तो मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ क्लास, आप वीडियो पॉज करके इसको नोट कर लेना या फिर आप स्क्रीनशॉट ले लेना, जैसे आपकी मर्जी। तो मैंने जो ये फॉर्मेट बना रखा है, सबसे पहला A part in order of liquidity, यानी कि मैंने यहाँ पे जो बैलेंस शीट बना रखी है वो लिक्विडिटी के बेसिस पे बनाई हुई है बैलेंस शीट, यानी कि जो असेट सबसे ज्यादा लिक्विड है उसको मैं रखने वाला हूं सबसे पहले, और जो असेट लीस्ट लिक्विड है उसको मैं रखने वाला हूं सबसे लास्ट में। ओके, देखो जैसे मैंने बना दिया, इधर साइड आपकी लायबिलिटीज है, इधर साइड आपकी असेट है, आपको ये पूरा दिखा देता हूं। और बैलेंस शीट आप सबको पता है कि हमेशा at the end of the year बनता है, तो एक डेट होती है पर्टिकुलर थर्टी फर्स्ट मार्च, जो भी ईयर होगा और जो भी कंपनी का नाम है, तो आप लिख दोगे balance sheet of X limited और वाई लिमिटेड जो भी है, या कंपनी फर्म जो भी है, एज ऑन डेट। तो यहाँ पे जो भी फर्म होगी उसका नाम लिख देना और एज ऑन डेट जो भी डेट पे आप बैलेंस शीट बना रहे हो आप वो चीज लिख देना।
तो यहाँ पे सबसे पहले आती जो चीज है क्लास, यहाँ पे आप लिखोगे सबसे पहले current asset, current asset, because current asset he easily cash में कन्वर्ट हो सकता है। तो सबसे ज्यादा लिक्विड असेट कौन सा होता है, सबको पता है कैश होता है, तो हमने लिखा कैश, फिर लिखा बैंक, फिर है bill receivable, debtor, prepaid expense, short term investment, stock. ये सारा का सारा आपका करंट असेट है। लिक्विडिटी के बेसिस पे मैंने एक एक करके सारी के सारी करंट असेट को मैंने अरेंज कर लिया जो ज्यादा लिक्विड है। सर अगर एग्जामिनेशन में क्वेश्चन आता है तो क्या हम इन सबको फॉलो करेंगे? देखो बेटा, अगर एग्जामिनेशन क्वेश्चन आता है ना तो आप लिक्विडिटी के बेसिस पे भी कर सकते हो और परमानेंस के बेसिस पे भी, बट मैं हमेशा क्वेश्चन जो कराता हूँ बच्चों को, और आपने जो ट्वेल्थ में पढ़ा भी होगा वो परमानेंस के बेसिस पे पढ़ रखा होगा, लाइक फिक्स असेट को पहले लिखते हैं, फिर नॉन करंट इन्वेस्टमेंट, फिर करंट असेट, ऐसे। तो मैं क्वेश्चन तो वैसे ही कराऊंगा, और उसमें क्या होता है, उसमें ऊपर नीचे हो सकता है, like land building plant machinery को आप ऊपर नीचे कर सकते हो, चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें क्या है, कैश को आपको ऊपर रखना है और बैंक को फिर रखना है, फिर आप इनके अंदर एक्सचेंज कर सकते हो, इतना कोई, इतनी कोई बड़ी बात नहीं हो जाती इसमें। बस करंट असेट को पहले रखना, फिर दूसरी साइड, मतलब दूसरा जो आएगा वो आएगा लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट, लंबे समय के लिए जो आपने इन्वेस्टमेंट किया है वो आएगा। फिर आया क्लास थर्ड, थर्ड पे फिक्स असेट, जो भी हमारे फिक्स असेट है जिसको बोलते हैं प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट, यानी कि आपकी furniture fittings, motor vehicle, plant and machinery, land building, और ये कुछ इंटेंजिबल पेटेंट, ट्रेडमार्क, कॉपीराइट और गुडविल, ये सब इंटेंजिबल असेट्स है। बेटा आपको ये सबके मीनिंग तो मैं अच्छे से बता चुका हूँ बिल्कुल बेसिक से कि क्या टेंजिबल असेट होता है, क्या इंटेंजिबल असेट होता है, ये सारी बातें मैं बता चुका हूँ आपको। तो ये हो गया आपके सारे के सारे फिक्स असेट। तो आपने सबसे पहले क्या रखा बताओ, करंट असेट, फिर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट्स, देन क्या रखा आपने, फिक्स असेट, यानी कि जो लीस्ट लिक्विड है उसको नीचे, जो हाई लिक्विड है उसको ऊपर। और क्वेश्चन कुछ नहीं बोलेगा तो आपकी मर्जी है, आप परमानेंस के बेसिस पे बना सकते हो और लिक्विडिटी बेसिस पे, बट मैं हमेशा परमानेंस बेसिस पे ही आपको आगे जाके बनाऊंगा, बिकॉज किसी भी क्वेश्चन में ये नहीं कहता इस बेसिस पे बनाओ, ठीक है। अच्छा, अब ये लायबिलिटी में सबसे पहले आता है करंट लायबिलिटी। करंट लायबिलिटी की पेमेंट सबसे पहले होगी, विद इन 12 मंथ्स इनकी पेमेंट करनी होती है। शॉर्ट टर्म लोन आपने लिया है, बैंक लोन या बैंक का नेगेटिव बैलेंस है, बिल्स पेबल है, क्रेडिटर है, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस, एडवांस इनकम है, सब मैं आपको बता चुका हूं। आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस क्या होता है, ऐसा खर्चा जो हमें करना चाहिए था लेकिन हमने अभी तक किया नहीं। और एडवांस इनकम क्या होता है क्लास, एडवांस इनकम समय से पहले आपने इनकम जनरेट कर लिया, एडवांस इनकम। देन आता है क्लास आपका नॉन करंट लायबिलिटी, एक लॉन्ग टर्म लोन हो गया, लॉन्ग टर्म डिपॉजिट हो गया, नॉन करंट लायबिलिटी है। और उसके बाद लास्ट में आता है कैपिटल। बेटा ये कंपोनेंट तो आप बिल्कुल मत भूलना। कैपिटल की बात करें तो सबसे पहले कैपिटल के अंदर हम ऐड करते हैं प्रॉफिट। अगर प्रॉफिट को हमने ऐड किया है, बिकॉज कैपिटल हमारे प्रॉफिट्स को बढ़ाता है, तो अगर हमने प्रॉफिट को ऐड किया है तो हम लॉस को क्या करेंगे, माइनस करेंगे, ऑब्वियस है। ड्राइंग को माइनस करेंगे, ड्राइंग हमारी कैपिटल को कम करेगा। एडिशनल कैपिटल को हम प्लस करेंगे और अगर विड्रॉन ऑफ कैपिटल हम माइनस कर देंगे, और देन इनकम टैक्स हम क्या करेंगे, माइनस, बिकॉज इनकम टैक्स भी एक ड्राइंग की तरह होता है। इनकम टैक्स होता है ओनर का अपना, और वो अपना टैक्स फर्म के पैसों से पे कर रहा है, तो एक तरीके से ड्राइंग्स की तरह, इसलिए उसे माइनस कर देंगे, ठीक है। तो यानी कि कुल मिलाकर कैपिटल में प्रॉफिट ऐड होगा, लॉस माइनस होगा, ड्राइंग लेस होगा, एडिशन कैपिटल ऐड होगा, इनकम टैक्स लेस होगा। और अगर आपने प्रॉफिट को प्लस किया है तो लॉस माइनस, अगर आपने एडिशन कैपिटल को प्लस किया है तो विड्रॉन ऑफ कैपिटल क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। ये पूरा का पूरा बैलेंस शीट का फॉर्मेट है।
बहुत ज़्यादा कुछ टेंशन है नहीं इसमें, बिकॉज आप सब ग्रेजुएशन फर्स्ट ईयर में हो तो आपने ट्वेल्थ में जरूर पढ़ा होगा, और जिन्होंने नहीं भी पढ़ रखा है ट्वेल्थ में उन सबको भी मैंने अच्छे से बता दिया कि भाई बैलेंस शीट आपको किस तरीके से बनानी है, बैलेंस शीट एक्चुअल में बनती कैसे है। ओके, चलो अब बात करते हैं, अगर आपने इन ऑर्डर ऑफ परमानेंस, आपने परमानेंस के बेसिस पे बना दिया, यानी कि जो परमानेंट असेट है आपने सबसे ऊपर रख दिया, तो परमानेंस में आप सबसे पहले देखो, मैं इसमें पूरा डिटेल फॉर्मेट नहीं लिखवा रहा बिकॉज फॉर्मेट बिल्कुल सेम है जैसा आपने पहले पढ़ा, अभी जस्ट जो ऑर्डर ऑफ लिक्विडिटी था ना वैसे ये सेम टू सेम, बस अंतर ये है उसमें करंट असेट से शुरुआत किया था और फिक्स असेट पे एंड किया था, यहाँ पे फिक्स असेट से शुरुआत होगी और करंट असेट पे एंड होगा। तो सबसे पहले फिक्स असेट वही land building furniture fixture plant machinery सब लिख दोगे, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट आएगा, इसका कोई हेडिंग नहीं होता है। बस हाँ, अगर आपने दो दो कंपनी तीन तीन कंपनी में दो जगह तीन जगह इन्वेस्ट किया है तो आप वो उसको सेग्रीगेट कर सकते हो कहाँ पे कितना कितना इन्वेस्टमेंट है। देन करंट असेट वही आपका कैश है, फिर बैंक है, फिर आपका बी आर है, फिर आपका डेटर है, इस तरीके से लास्ट में स्टॉक या आपका पूरा का पूरा करंट असेट होगा। यानी कि जो आप शुरू से एंड कर रहे थे अब एंड से शुरू कर दोगे तो आपका परमानेंस बेसिस बन जाएगा। और मैं इसी रूल को फॉलो करता हूं, मैं सबसे पहले बड़ी बड़ी असेट को ऊपर रखता हूं, फिर इन्वेस्टमेंट को, लास्ट में करंट असेट को। और इधर भी सबसे पहले कैपिटल प्लस क्या करना है आपको पता है, प्रॉफिट प्लस करना, माइनस करना है ड्राइंग, एडिशन कैपिटल प्लस करना है, इनकम टैक्स क्या करना है माइनस, तो ये आपका आ जाएगा कैपिटल। ये ओपनिंग कैपिटल होती है और बैलेंस शीट हमेशा साल के एंड में बनती है, तो ये क्या निकल कर आएगा आपका क्लोजिंग कैपिटल, फिर ये नॉन करंट लायबिलिटी, फिर ये करंट लायबिलिटी। यानी कि पहले उसमें क्या था, इन ऑर्डर, ऑर्डर ऑफ लिक्विडिटी में क्या था, पहले करंट लायबिलिटी, फिर नॉन करंट लायबिलिटी, फिर कैपिटल। अब परमानेंस में बिल्कुल उल्टा हो जाएगा, तो यानी कि लिक्विडिटी का रिवर्स जो है वो परमानेंस है। अब आपकी मर्जी है कि आप लिक्विडिटी के बेसिस पे बनाओगे या परमानेंस के बेसिस पे बनाओगे, ये पूरा का पूरा आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कैसे बनाना चाहते हो। तो आई होप कि आपको बैलेंस शीट का फॉर्मेट अच्छे से लर्न हो गया होगा, अपनी कॉपी में आप अच्छे से नोट कर लोगे। बेटा ये चैप्टर बड़ा चैप्टर है, टाइम लगेगा, मैं इसमें जल्दीबाजी भी नहीं करूंगा बिकॉज समझ आपको आएगा नहीं फिर ऐसे, तो मैं धीरे धीरे आपको अच्छे से कराऊंगा। आज भी मैं आपको क्वेश्चन कराऊंगा और अगले क्लास में भी आपको क्वेश्चन कराऊंगा, तब जाके हमारा विदाउट एडजस्टमेंट वाला टॉपिक खत्म हो जाएगा। देन हम इसके बाद करेंगे एडजस्टमेंट्स, अलग-अलग एडजस्टमेंट्स पॉइंट होते हैं उनको सीखेंगे, फिर उनका एप्लीकेशन करेंगे, क्वेश्चनों के अंदर देखेंगे, कुछ एडवांस लेवल क्वेश्चन। मतलब कुल मिलाकर मैं ऐसा नहीं पढ़ाना चाहता कि बस आपको एक लगे कि हाँ अंदर से आ गया बट आपसे एग्जामिनेशन में क्वेश्चन ना बने। तो मैं ऐसा पढ़ाना चाहता हूं आपको ताकि आपसे एग्जामिनेशन में क्वेश्चन भी बने, ऐसा हो कि एंड में जब हम पढ़ रहे हैं, हमारा एंड मोटिव ये है कि एग्जामिनेशन में हमारे क्वेश्चन बन जाए तो वो एटलीस्ट बन जाए, ठीक है। चलो मैंने एक क्वेश्चन यहाँ पे रखा हुआ है, मैंने आपको पिछली क्लास में अच्छे से सिखा दिया था ट्रेडिंग अकाउंट, अच्छे से आपको पी एंड एल अकाउंट सिखाया था, और मैंने आपको एक बात और बताई थी कि कभी भी अगर आपने नहीं देखा तो प्लीज यार पार्ट वन जरूर देखना, उसके बिना पार्ट टू फिर प्रॉब्लम होगा आपको, ठीक है। मे बी जिनका इलेवंथ का अच्छा स्ट्रांग हो उनको शायद दिक्कत ना हो। तो जीपी ऑन कॉस्ट अगर क्लास वन बाई टू है तो जीपी ऑन सेल होगा वन बाई थ्री, GP on cost one by three है, जीपी ऑन सेल होगा one by four, GP on cost है one by five, GP on sale होगा वन बाई सिक्स। यानी कि कॉस्ट से सेल पे जाने के लिए डिनोमिनेटर में एक ऐड कर देना और सेल से कॉस्ट में जाने के लिए डिनोमिनेटर में एक माइनस कर देना। और यही मैंने आपको सिखाया हुआ था अपनी लास्ट वीडियोस वीडियो में, यानी कि पार्ट वन के अंदर मैंने आपको यही चीज सिखाई थी, ठीक है। तो आज हम उस चीज को यूज करके एक क्वेश्चन करने वाले हैं, तो ध्यान से जरा समझना। ये क्वेश्चन एग्जामिनेशन में आ चुका है, बिल्कुल इसी टाइप का क्वेश्चन, फिगर डिफरेंट थे बस और कुछ नहीं। ओपनिंग स्टॉक आपको दे रखा है ट्वेंटी थाउजेंड, कैश सेल दे रखा है सिक्सटी थाउजेंड, क्रेडिट सेल दे रखा है फोर्टी थाउजेंड, परचेज दे रखा है सेवेंटी थाउजेंड और आपको जीपी दे रखा है ऑन कॉस्ट थर्टी थ्री वन by three को ना वन बाई थ्री ही कहते हैं। कैसे मैं समझाता हूँ। Thirty three into three ninety nine plus one hundred, बच्चे कहते सर हंड्रेड बाई थ्री होगा, परसेंटेज लगा हुआ है तो नीचे भी हंड्रेड आ जाएगा, तो ये हंड्रेड हंड्रेड कैंसिल, तो कितना बचेगा क्लास वन बाई थ्री। कितना बचेगा क्लास यहाँ पे वन बाई थ्री। तो जीपी ऑन कॉस्ट जो है वो वन बाई थ्री है। जीपी ऑन कॉस्ट जो है वो क्या है क्लास वन बाई थ्री। तो बेटा आप मुझे बता दो जीपी ऑन सेल कितना होगा। <clears throat> जीपी ऑन सेल्स कितना होगा बेटा वन बाई फोर। सर आप कन्वर्ट कर क्यों रहे हो? क्योंकि इसमें कॉस्ट दिया हुआ नहीं है। सर ने बोला जीपी ऑन कॉस्ट वन बाई थ्री है, यानी कॉस्ट का वन बाई थ्री करेंगे तो जीपी आ जाएगा, बट कॉस्ट तो है नहीं, तो सर आप कॉस्ट का फॉर्मूला लगा दो। बच्चे बोलते हैं सर कॉस्ट नहीं है तो लगा दो कॉस्ट का फॉर्मूला। मैंने बोला ठीक है जी लगाओ, opening stock plus purchases plus direct expense minus closing stock, और इस क्वेश्चन में क्लोजिंग स्टॉक भी गिवन नहीं है। सर जीरो मान ले, बेटा जो चीज पूछा है उसे जीरो कैसे मान लोगे, है ना। तो यानी कि सर सीओजीएस भी नहीं निकलेगा, सीओजीएस भी नहीं निकलेगा, जीपी ऑन कॉस्ट दे रखा है, सीओजीएस है ही नहीं तो जीपी कैसे निकालोगे आप, समझ रहे हो बात को। तो मैंने कन्वर्ट किया जीपी ऑन सेल, तो अब मैं जीपी निकाल सकता हूं। सेल कितनी है बेटा? सेल मेरी है एक लाख की, साठ हजार कैश सेल, चालीस हजार उधार बेचा है, टोटल सेल है एक लाख और जीपी है वन बाई फोर, तो ये आ जाएगा पच्चीस हजार। तो सर सेल तो निकल कर आ गई, <clears throat> कितनी है सेल क्लास? पच्चीस हजार। तो जीपी ऑन सेल क्लास कितनी आ गई आपकी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, मतलब जीपी आ गई ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। अच्छा बेचा आपने कितने का है? बेचा आपने कितने का मुझे बताओ, बेचा आप लोगों ने कितने का, कितने का सामान बेचा है? सर एक लाख का, मुनाफा कमाया पच्चीस। तो सीओजीएस अगर आपको निकालना हो तो आप कैसे निकालोगे? सेल्स में से जीपी माइनस करोगे, यानी कि अगर आप सेल्स में से जीपी माइनस कर दोगे तो आपका कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड निकल के आ जाएगा, ठीक है। तो सेल्स आपका कितना दिया हुआ है क्लास? सेल्स आपकी एक लाख है, <clears throat> ग्रॉस प्रॉफिट कितना है? पच्चीस हजार है। तो आपका सीओजीएस यानी कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड जो आ जाएगा वो कितना आएगा? Seventy five thousand. I hope आपको कॉस्ट समझ आ गया। सीओजीएस कितना आया? सेवेंटी फाइव थाउजेंड। अच्छा सीओजीएस का फॉर्मूला क्या होता है? सीओजीएस का फॉर्मूला अगर किसी को याद हो तो, अगर आपको सीओजीएस का फॉर्मूला याद है तो क्वेश्चन यहीं सॉल्व हो जाएगा, लेकिन अगर आपको सीओजीएस का फॉर्मूला नहीं याद है किसी बच्चे को तो भी, तो भी मैं इस क्वेश्चन को पूरा करा दूंगा, देखते जाना कैसे। COGS is equal to formula होता है opening stock plus purchases plus direct expense if any, अगर कोई है तो माइनस कर देंगे क्या? क्लोजिंग स्टॉक, ठीक है। तो opening stock plus purchases plus direct expense minus closing stock. तो आप मुझे बता दो जरा, यहाँ पे सीओजीएस तो हमको दे रखा है कितना, 75,000। ओपनिंग स्टॉक कितना दिया वो ऊपर चेक करो, ओपनिंग स्टॉक कितना दिया है, ओपनिंग स्टॉक है 20,000। कोई भी डायरेक्ट एक्सपेंस इस क्वेश्चन के अंदर मुझे दिख नहीं रहा, परचेज 70,000 है, ओपनिंग स्टॉक है 20,000, परचेज 70,000 है, डायरेक्ट एक्सपेंस जीरो है, और आपको निकालना क्या है, क्लोजिंग स्टॉक। चलो <clears throat> लगा दो, फॉर्मूला आ जाएगा 70 80 90। तो ये आ, मतलब एक सेकंड, यहाँ पे 75 ही रहने दो, वो क्लोजिंग को यहाँ पे ले आओ, क्लोजिंग प्लस में आ जाएगा। ये हो गया कितना 90, और ये 75 को इधर साइड ले आओ तो माइनस सेवेंटी फाइव हो जाएगा, तो आपका आ गया आंसर 15,000, 15,000 आपका आंसर आ गया। ओके, तो ऐसे क्वेश्चन फोर फोर मार्क्स में, फाइव फाइव मार्क्स में पूछा जा सकता है, तो आप इन क्वेश्चन को ध्यान रखना। ये कंप्लीटली ट्रेडिंग अकाउंट के ऊपर क्वेश्चन है। हालांकि प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का कुछ अलग से मैं आपको क्वेश्चन नहीं करा रहा हूं कि प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का आपको अलग से क्वेश्चन कराऊं, मैं आपको नॉर्मली एक फुल फ्लेज क्वेश्चन कराऊंगा जहां पे ट्रेडिंग अकाउंट भी बनेगा, जहां प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट भी बनेगा, और जहां पे क्लास परमानेंस बेसिस पे हम बैलेंस शीट भी बनाएंगे और देखेंगे कि ये क्वेश्चंस एक्चुअली कौन सी की पोस्टिंग कैसे कैसे होती है। ऐसे क्वेश्चन सीधा एग्जामिनेशन में नहीं पूछेगा, मतलब ये वाला पूछेगा, लेकिन जब जो क्वेश्चन कराने वाला हूं एग्जैक्टली वो क्वेश्चन एग्जामिनेशन में नहीं पूछता आपको। क्वेश्चन पूछेगा थोड़ा सा टफ, यानी एडजस्टमेंट जिसके अंदर होंगे, 15 नंबर, 16 नंबर, 20 नंबर, 10 नंबर, ऐसे नंबर के क्वेश्चन आते हैं। तो इसलिए पर लेकिन आपको अगर बेसिक चीज़ नहीं पता होगा तो आपको डायरेक्ट विदाउट एडजस्टमेंट नहीं पता तो आप एडजस्टमेंट कैसे करोगे, खुद सोचो, है ना, ये चीज़ है। अच्छा, अगर किसी बच्चे को सीओजीएस का फॉर्मूला नहीं याद होता तो वो कैसे करता, मेरी बात सुनना, उसको ट्रेडिंग का फॉर्मेट तो याद होता, उसको ट्रेडिंग का जो फॉर्मेट है वो तो लर्न होगा ना बच्चे को, ट्रेडिंग का फॉर्मेट। तो बताओ क्लास, ट्रेडिंग का फॉर्मेट कैसे बनाते हो आप, ट्रेडिंग का जो फॉर्मेट है आप वो कैसे बनाते हो बताओ। ट्रेडिंग का फॉर्मेट, ओपनिंग स्टॉक यहाँ लिखते हो, कितना था ओपनिंग स्टॉक, 20,000। परचेज यहाँ पे लिखते हो, कितना था परचेज, 70,000। जीपी आपने निकाल दिया था कितना, 25,000। यहाँ पे क्या आता है क्लास, क्लोजिंग स्टॉक। सेल्स आपको कितनी दी गई थी, 1 लाख। सीओजीएस का फॉर्मूला नहीं पता मुझे, कोई बात नहीं, कोई जरूरत ही नहीं है। 70 80 90 और 1,15,000 हो गए, ये 1,15,000 ये भी होगा, जाहिर सी बात है। तो जो बैलेंस 15,000 है ऑब्वियस है, ये तो 1 लाख है, तो जो बैलेंस 15,000 है वो क्या है, क्लोजिंग स्टॉक है। तो अगर आपको फॉर्मेट नहीं भी पता है सीओजीएस का, मतलब आपको सीओजीएस नहीं पता है फॉर्मूला कैसे लगाना है, तो आप हर चीज यहाँ पुट कर दो। जीपी आपने निकाल ही लिया, जीपी कैसे निकालते हैं यहाँ पे हमने कैलकुलेशन दिखा रखा है, जीपी कैसे निकाला, जीपी आ गया आपका 25,000 है ना, और बस सॉल्व किया और आपका आंसर आ गया। बताओ कोई दिक्कत परेशानी? तो ये हो गया क्लास हमारा पूरा का पूरा क्वेश्चन। इस तरह से क्वेश्चन आता है। तो जीपी अगर कॉस्ट का वन बाई थ्री है तो आपने कॉस्ट यहाँ पे निकाल रखा है, चेक करो 75,000 कॉस्ट निकाला, हालांकि ये बाद में निकाला हमने। अब इसका वन बाई थ्री करके देख लो, 25,000 ही आएगा। तो यानी कॉस्ट का वन बाई थ्री कर लो, सेल का वन बाई फोर कर लो, फिगर हमेशा सेम रहेगी 25,000।
आई होप ये क्वेश्चन आपका हो गया। अब हम चलते हैं फुल फ्लेज क्वेश्चन पे। तो पहले हम क्वेश्चन क्लास एनालाइज करेंगे, विदाउट एडजस्टमेंट क्वेश्चन है। पहले क्वेश्चन को हम अच्छे से स्टडी करेंगे, एनालाइज करेंगे, आप मेरे को बताओगे कौन सी चीज कहाँ पे जाती है, और उसके बाद हम लोग इसका अकाउंट बनाकर देख लेंगे और क्वेश्चन को पूरा कंप्लीट कर लेंगे। चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले From the following balance taken from the books of Hari and Company, prepare trading account, profit and loss account on 31st March 2019। यानी कि 31st मार्च 2019 को हमें ट्रेडिंग बनाना है, पीएनएल बनाना है, ठीक है, और बैलेंस शीट भी बनाना है। एंड बैलेंस शीट बनाना 31 मार्च 19 की डेट है और बुक है किसकी, हरी एंड कंपनी की बुक्स है। तो चलो स्टार्ट करते हैं फटाफट जरा। तो सबसे पहले कैपिटल दिया गया क्लास, कैपिटल कहाँ पे जाता है मुझे बताओ, कैपिटल कहाँ पे जाएगा? कैपिटल दिया हुआ है 3,50,000, यानी कैपिटल जाएगा बैलेंस शीट में, ओपनिंग कैपिटल है, कैपिटल जाएगा बैलेंस शीट में। बिल्डिंग दे रखा है क्लास 1,87,500, बैलेंस शीट में जाएगा। मशीन दे रखा है क्लास आपको 92,500, बैलेंस शीट में जाएगा। डेटर्स आपको दे रखा है क्लास 35,000, तो ये भी बैलेंस शीट में जाएगा। इन्वेस्टमेंट आपको दे रखा है 35,000, तो ये भी बैलेंस शीट में जाएगा। जनरल एक्सपेंस, जनरल एक्सपेंस छोटे मोटे खर्चे, आमतौर पे जो खर्चे होते हैं बिजनेस के, वो कहां पे जाएगा क्लास, हो जाएगा पी एंड एल में। प्रीपेड सॉरी रेंट पेड, तो ये भी खर्चा है, ये जाएगा पी एंड एल में। और बेटा ये पी एंड एल में किस साइड जाएगा, डेबिट साइड। ड्रॉइंग्स, ड्रॉइंग कहां से माइनस करते हो क्लास, कैपिटल से। इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस, ये खर्चा है, पी एंड एल में डेबिट साइड जाएगा। कैरेज इनवर्ड, ये भी खर्चा है, कैरेज इनवर्ड, लेकिन carriage inward is a direct expense. मैंने कहा था कैरेज इनवर्ड, फ्रेट इनवर्ड, ये सब डायरेक्ट एक्सपेंस है, और जो भी डायरेक्ट एक्सपेंस होता है वो ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट साइड जाता है, जबकि सैलरी जो है वो इनडायरेक्ट एक्सपेंस है तो वो पी एंड एल अकाउंट के डेबिट साइड जाएगा। तो आपने इस बात का ध्यान रखना है कि ये ट्रेडिंग अकाउंट में जाएगा, चाहे वो क्लास, अ, मतलब कि कैरेज इनवर्ड हो, फ्रेट इनवर्ड हो या कैरेज ऑन परचेज हो, तो ये सब कहाँ जाता है क्लास, ट्रेडिंग में। इस बात का ध्यान रखना। कैश एट बैंक, तो ये बैलेंस शीट में चला जाएगा एसेट साइड। और रिटर्न आउटवर्ड, बेटा बताओ सब लोग कमेंट में फटाफट, रिटर्न आउटवर्ड कौन सा रिटर्न होता है, परचेज रिटर्न या sales return? Return outward, out मतलब बाहर, मैंने खरीदा था, मैंने खरीदा था सामान, अंदर आया, रिटर्न कर दिया, बाहर चला गया, तो रिटर्न आउटवर्ड क्या होता है, परचेज रिटर्न, और ये परचेज से क्या हो जाएगा, माइनस। परचेज रिटर्न परचेज से माइनस होगा, सेल्स रिटर्न सेल्स से माइनस होगा। और कहां पे होता है क्लास ये काम, ट्रेडिंग अकाउंट के अंदर। ओके, एनालिसिस करो अच्छे से, क्वेश्चन को समझो, क्योंकि इसमें देखो एक बार आपने गलती कर ली, उसे ढूंढते रह जाओगे, गलती का पता चलेगा नहीं, लास्ट में बैलेंस शीट मैच नहीं होगा, परेशान हो जाओगे और नंबर कट जाएंगे। सारे नंबर तो नहीं, बट थोड़े कट जाएंगे नंबर, है ना, टैली नहीं होता तो। और कैलकुलेटर तो आपको मिलता ही है, कैलकुलेटर आप अलाउ कर सकते हो, ठीक है, B.Com में कैलकुलेटर मिल जाता है आपको, अपने कॉलेज से पूछ लेना आप, ठीक है, कैलकुलेटर अलाउड होता है B.Com के पेपर में। तो जो टेंशन थी कैलकुलेशन की वो भी खत्म हो गई, फटाफट फटाफट कैलकुलेट करके आप कैलकुलेटर से आराम से बना लोगे। Closing stock was valued at 1,82,100। Closing stock जो है, हालांकि कई सारे कॉलेज अलाउ नहीं करते, तो आप देख लेना, बात कर लेना कॉलेज से, बहुत तो अलाउ करते हैं, ड्यू अलाउ करता है स्पेशली। 1,82,100 का आपको क्लोजिंग स्टॉक दे रखा है, तो क्लोजिंग स्टॉक अकेला ऐसी चीज है जो ट्रायल बैलेंस से बाहर दिया रहता है, नीचे दिया रहता है, और क्लोजिंग स्टॉक दो जगह जाता है। कहां पे जाता है क्लास? सबसे पहला क्लोजिंग स्टॉक कहां जाता है? आपका बैलेंस, बैलेंस शीट में जाता है असेट साइड, दूसरा ट्रेडिंग अकाउंट के बाई साइड, बाई साइड जाता है क्लोजिंग स्टॉक। रिटर्न इनवर्ड आपका सेल्स रिटर्न है 4500, सन्ड्री क्रेडिटर लायबिलिटी है बैलेंस शीट में जाएगा, कैश इन हैंड असेट है असेट साइड चला जाएगा, वेजेस डायरेक्ट एक्सपेंस है तो ये जाएगा ट्रेडिंग में डेबिट साइड, परचेज खर्चा है तो ट्रेडिंग में डेबिट साइड, सेल्स ट्रेडिंग में credit side, bills payable liability है बैलेंस शीट में liability side, opening stock trading में debit side, interest on investment, भैया जाहिर सी बात है आपकी इन्वेस्टमेंट असेट है तो उस पर जो इंटरेस्ट मिला है तो वो आपकी इनकम है, और इनकम कहाँ जाता है? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के credit side. Discount allowed profit and loss के डेबिट साइड, क्योंकि खर्चा है, सैलरी भी खर्चा है क्लास प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड। अब बच्चे बोलते हैं सर सैलरी अगर आपने लिया है तो बेटा आप एक फर्म हो, फर्म सैलरी लेती नहीं है, फर्म सैलरी देती है, तो ऐसा मत सोचो आपने सैलरी लिया होगा। तो इस क्वेश्चन के लिए फटाफट आप ट्रेडिंग अकाउंट बना लो, फॉर्मेट बनाओ, आधे पेज पे बनाओ ट्रेडिंग, मतलब कि सॉरी पूरा का पूरा पेज ले रहे हो तो 1/3 पेज पे ट्रेडिंग बनाओ, आ, 10 लाइन तक का ट्रेडिंग बहुत है। उसके बाद पूरा का पूरा पेज दे दो पीएनएल के लिए और अगला हाफ पेज दे दो बैलेंस शीट के लिए। तो कभी भी आप अगर बना रहे हो क्वेश्चन फुल फ्लेज तो आप 1/3 पेज दोगे ट्रेडिंग के लिए, बाकी सारा पीएनएल के लिए, और अगले पेज पे, एक ही पेज पे तीनों नहीं बनेगा, अगले पेज पे आपने क्या करना है, बैलेंस शीट बनाना है। और बैलेंस शीट हम क्या करेंगे, हम इसमें से एक एक चीज को उठाकर लाइन बाय लाइन जो चीज जहां पे आती है हम उसको फटाफट वहां पर लिखते चले जाएंगे, ठीक है, एक एक चीज को उठाकर लिखते चले जाएंगे। तो मैं यहाँ पे बता रहा हूँ फॉर्मेट कैसे बनाना है, तो आप ऐसे क्लास बना सकते हो फॉर्मेट। सबसे पहला बनाओगे ट्रेडिंग अकाउंट, सबसे पहला आप चाहो ना ट्रेडिंग एंड पीएनएल इकट्ठा भी बना सकते हो, कोई समस्या नहीं है। तो ये मैंने बना दिया ट्रेडिंग अकाउंट, ज़्यादा बड़ा नहीं होगा, पहले फॉर्मेट बना लो। ये रहा ट्रेडिंग अकाउंट, इतना बड़ा बहुत है ट्रेडिंग के लिए, ठीक है। क्रेडिट डेबिट पर्टिकुलर अमाउंट तो आप लिख ही लोगे, ठीक है, ये हो गया ट्रेडिंग अकाउंट, इतना बड़ा बहुत है। फिर बनाएंगे profit and loss account, profit and loss account, rest पूरे पेज पे, थोड़ा सा बड़ा बनता है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट ना, थोड़ा सा बड़ा बनेगा, ज्यादा चीजें होती है ना इसके अंदर, इसलिए थोड़ा और बड़ा बनाओ, ये हो गया, ठीक है। फिर बनाएंगे balance sheet, balance sheet of Hariom on 31 March 2019। Balance sheet लगभग वन मतलब कि हाफ पेज में मान लो आप।
डिपेंड करता है कितनी चीजें क्वेश्चन में दी गई हुई हैं। ये आपकी लायबिलिटी साइड है, आप पूरा लिख देना असेट साइड। तो ये बन गया क्लास पूरा का पूरा फॉर्मेट। अब हम फटाफट इनमें एक एक करके चीजों को लिखते जाएंगे और अपना आंसर निकाल लेंगे। और लास्ट में अगर हमारी बैलेंस शीट मैच हो जाती है दोनों तरफ तो इसका मतलब हमारा क्वेश्चन बिल्कुल सही है। तो ये बेसिक क्वेश्चन है, क्वेश्चन मैंने दिखा रखा है, आप अपने आप भी क्वेश्चन को ट्राई कर सकते हो। अगर आपको इलेवंथ की नॉलेज है तो आप जरूर ट्राई कर सकते हो, ठीक है। अच्छा, एक बात आपसे शेयर करनी थी कि अनअकैडमी आपके लिए क्लास एक मेगा कॉम्बैक लेके आया है। मेगा कॉम्बैक के अंदर क्या है, क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक के जितने भी बच्चे हैं, संडे यानी कि जुलाई पच्चीस तारीख को ग्यारह बजे से ग्यारह बजे से स्टार्ट होंगे, कुछ टेस्ट होंगे जहां पे क्लास आप फ्री में एनरोल कर सकते हो। मेरा कोड आप यूज कर लेना एस पी ए टेन, तो फ्री में आप एनरोल हो जाओगे। यहाँ पे क्या है क्लास, एक स्कॉलरशिप जीतने का मौका है। तो क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक के जितने बच्चे हैं क्लास आप ध्यान रखना, टाइमिंग सबकी अलग अलग है। नाइन टू टेन ग्यारह बजे होगा, सिक्स सेवन एट का बारह बजे और इलेवन ट्वेल्थ का एक बजे होगा। तो आप इस टेस्ट को अटेंड कर सकते हो फ्री ऑफ कॉस्ट। एक ये कंप्लीटली फ्री है जहां पे दो करोड़ तक का स्कॉलरशिप आप आराम से जीत सकते हो। पांच हजार लर्नर जो है उनको मौका दिया जाएगा। इसमें जो है एक लकी ड्रॉ भी होगा जिसमें क्लास दस मेंबर्स जो है रैंडमली सिलेक्ट किए जाएंगे, जो कहीं और सिलेक्ट नहीं हुए स्कॉलरशिप में उनको भी यहाँ मौका मिलेगा। और उनको मौका मिलेगा क्लास एप्पल आईपैड हो गया, क्लास जेबीएल का ईयरफोन हो गया, या अमेजॉन वाउचर जो है उनको फ्री में जीतने का मौका मिलेगा। तो इस टेस्ट को जरूर अटेम्प्ट करना। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। फ्री अनलॉक करने के लिए मेरा कोड एस पी ए टेन जरूर अप्लाई करना। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अनअकैडमी का ऐप डाउनलोड करो। जो भी क्लास का टेस्ट है अपने भाई बहन को भी आप शेयर कर सकते हो, आप टेस्ट देके ट्राई कर सकते हो। स्कॉलरशिप टेस्ट है तो आप आज ही इनरोल कर लो। जुलाई पच्चीस ग्यारह बजे के बाद से आपका टेस्ट चालू हो जाएगा। अगर आप जो भी क्लास के बच्चे हो आप क्लास वहां पे इस टाइम से अपना टेस्ट दे सकते हो, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है। ओके, चलो अब हम देखते हैं क्लास यहाँ पे जो क्वेश्चन मैंने आपको दिखाया है इसको एक एक करके सॉल्व करते हैं। तो हम यहाँ पे क्या क्या लिखेंगे पहले फॉर्मेट में, to opening stock, to opening stock ये आता है, टू परचेजेस, परचेज में से लेस करेंगे परचेज रिटर्न, कुछ और भी खर्चे होंगे यहाँ पे वो देख लेंगे। बाई सेल्स में से माइनस करेंगे सेल्स रिटर्न, लास्ट में आता है बाई क्लोजिंग स्टॉक, ठीक है, बाई क्लोजिंग स्टॉक। तो ये चीजें पहले हम इतनी चीजें आराम से लिख लेते हैं एक बार जरा। हाँ अच्छा, हाँ हमने क्या कहा, हमने लाइन बाय लाइन यहां से जो उठानी है और जो जहां पे आता है वहां लिखते चले जाना है, बस इतना काम करना है। कैपिटल तीन लाख पचास दे रखा है, बिल्डिंग एक लाख सत्तासी हजार पांच सौ, ठीक है। तो आप लिखो फटाफट, कैपिटल तीन लाख पचास हजार, तो कैपिटल कहाँ पे आएगा मुझे बताओ, फटाफट बताओ, कैपिटल कहाँ पे आएगा, कैपिटल कहाँ पे आएगा बताओ। कैपिटल आएगा बैलेंस शीट में, तो यहाँ पे लिखो कैपिटल, बैलेंस शीट में कैपिटल तीन लाख पचास हजार, और बिल्डिंग असेट है तो असेट में लिख दो one lakh eighty seven thousand five hundred.
समझ रहे हो बात को? देखो जो चीज जहां पर आएगी उसको हम वहां पर लिखते चले जाएंगे। कैपिटल दे रखा है आपको, बिल्डिंग दे रखा है, ठीक है, कैपिटल दिया हुआ है और आपको बिल्डिंग दिया हुआ है, वो आपने लिख लिया, गुड। अब आगे देखते हैं क्लास की और क्या क्या चीजें दे रखी हैं। कैपिटल हो गया, बिल्डिंग हो गया। हम्म, मैं एक बार क्वेश्चन देख ले रहा हूँ यहाँ पे। कैपिटल 350 दिया हुआ है, बिल्डिंग दिया हुआ 1,87,500। अच्छा, उसके बाद आप जरा आप भी देख लो क्लास, यहाँ पे मशीन दिया है 92,500, डेटर दिया है 35,000, इन्वेस्टमेंट दिया है 35,000, और इन तीनों चीजों को लिख लेते हैं। फिर जनरल एक्सपेंस पीएनएल में जाएगा 8,000, प्री रेंट भी पीएनएल में जाएगा, और ड्राइंग जो है वो कैपिटल से माइनस होगा। तो ड्राइंग को तो हम अभी माइनस कर देते हैं, 6,500 की ड्राइंग दे रखी है आपको, यहाँ से माइनस क्या कर देते हो, ड्राइंग्स। तो कितना ड्राइंग दे रखा है क्लास आपको, 6,500 माइनस करोगे, और अगर इस क्वेश्चन में हमें नेट प्रॉफिट होगा तो हम नेट प्रॉफिट्स को यहाँ पे ऐड कर देंगे, ओके। अच्छा, उसके बाद क्लास यहाँ पे दे रखा है कैपिटल आ गया 350, बिल्डिंग आ गया 1,87,500, मशीन दे रखा है 92,500, मशीन यहीं पे लिख दोगे, मशीनरी 92,500, यानी जो मशीन है वो असेट है तो आप उसे बैलेंस शीट में असेट साइड लिख दोगे। डेटर्स भी यहीं पे क्लास आ रहा है, है ना, तो देखेंगे कुछ और फिक्स असेट तो नहीं है, थोड़ा स्पेस छोड़ के हम यहाँ डेटर्स लिख देंगे क्योंकि डेटर्स भी असेट है। तो डेटर कितने हैं क्लास आपके यहाँ पे, डेटर है 35,000 के, डेटर आ गया 35,000 का। इन्वेस्टमेंट भी 35,000 की है, तो इन्वेस्टमेंट डेटर से पहले लिख देना है यहाँ पे, इन्वेस्टमेंट्स वो भी कितने की है क्लास, 35,000 की। जनरल एक्सपेंस, ठीक है, जनरल एक्सपेंस आपका कहाँ पे आएगा बोलो, जनरल एक्सपेंस आता है पी एंड एल में डेबिट साइड, तो ये रहा class profit and loss account, यहाँ पे डेबिट साइड लिखेंगे टू जनरल एक्सपेंस, कोई भी खर्चा होना वो पी एंड एल में डेबिट साइड आएगा। तो जनरल एक्सपेंस आपको दे रखा है कितना क्लास, 8,000 का जनरल एक्सपेंस दे रखा है, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में लिखोगे। रेंट दे रखा है 37,100, टू रेंट खर्चा है, किराया आपने भरा है, रेंट पेड। ड्रॉइंग्स हम लिख चुके हैं, ठीक है, रेंट हो गया, रेंट हो गया, ड्रॉइंग्स हम लिख चुके हैं। इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस पीएनएल में डेबिट साइड आएगा, कैरेज इनवर्ड ये आएगा ट्रेडिंग में debit side, cash and bank asset और परचेज रिटर्न परचेज से माइनस होगा, और स्टॉक है 1,82,100। चलो लिख लेते हैं, स्टॉक तो यहाँ पे आएगा बाई क्लोजिंग स्टॉक, एक सेकंड एक सेकंड, स्टॉक ट्रेडिंग में आएगा, बट पहले हम और लिख लेते हैं क्या क्या है पीएनएल में। रेंट हो चुका है, इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस, इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस, तो इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस दे रखा है आपको 1900 का, कितना दिया था क्लास इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस, 1900 का। इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस के बाद कैरेज इनवर्ड, तो जो कैरेज इनवर्ड है वो जाता है बेटा ट्रेडिंग में, ध्यान रखना, carriage inward to carriage inward, ट्रेडिंग में। तो कितना है कैरेज इनवर्ड? कैरेज इनवर्ड है आठ हजार पांच सौ रुपए का। उसके बाद है कैश एट बैंक, तो वो असेट में जाएगा। रिटर्न आउटवर्ड यानी परचेज रिटर्न, तो क्लास यहाँ पे माइनस कर देंगे परचेज में से ग्यारह सौ, और परचेज हम आगे देख लेंगे क्या है। हालांकि जो क्लोजिंग स्टॉक दे रखा है वो दे रखा है one lakh eighty two thousand one hundred, लेकिन ये जो क्लोजिंग स्टॉक है दो जगह जाता है, आप सबको पता होना चाहिए। क्लोजिंग स्टॉक बैलेंस शीट में भी जाएगा, तो इसे मेरे साथ साथ बैलेंस शीट में भी लिख देना स्टॉक। इसमें क्लोजिंग लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि भाई स्टॉक तो वैसे भी क्लोजिंग ही है अगर बैलेंस शीट एंड डेट में बन रहा है। हालांकि बैंक बैलेंस आपको दे रखा है, बैंक बैलेंस कितना दिया गया था क्लास आपको थर्टी थाउजेंड का बैंक बैलेंस दिया था थर्टी थाउजेंड। तो हमने आप चेक करो एक तरफ का हमने ये सारा कर लिया, बैंक बैलेंस थर्टी थाउजेंड लिख लिया, रिटर्न आउटवर्ड परचेज रिटर्न लिख लिया, क्लोजिंग स्टॉक लिख लिया, कैरेज इनवर्ड लिख लिया, ड्रॉइंग वाइंग सब कुछ लिख लिया। अब आते हैं सैलरी, पीएनएल में डेबिट साइड, ड्राइंग भी खर्चा है डेबिट, सॉरी डिस्काउंट भी खर्चा है डेबिट, इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट क्रेडिट है और ओपनिंग स्टॉक लिख देंगे वन लाख सिक्सटी फाइव थाउजेंड। चलो इतना पहले कर लेते हैं। तो अभी सबसे पहले हम लिखते हैं सैलरी, और सब सैलरी तो पीएनएल में आएगा, तो ये लिखो टू सैलरीज, ये पीएनएल अकाउंट है, टू सैलरीज। कितनी सैलरी दे रहे हो आप? ग्यारह हजार एक सौ की सैलरी है। डिस्काउंट अलाउड भी यहीं पे आएगा, ये भी खर्चा है। वेजेस ट्रेडिंग में, वेजेस ट्रेडिंग में आएगा और सैलरी जो है वो पीएनएल में आएगा, ठीक है। तो टू डिस्काउंट अलाउड, बेटा डिस्काउंट अलाउड कितना है चेक करो, डिस्काउंट अलाउड है तीन हजार का, तीन हजार का आपका डिस्काउंट अलाउड है। इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट कमाई है तो बाई साइड लिख देना भाई, इन्वेस्टमेंट अगर आप कर रहे हो तो उस इन्वेस्टमेंट पे जो आपको इंटरेस्ट मिलेगा तो भाई ये तो आपकी कमाई है ना, तो ये पी एंड एल में आएगा क्रेडिट साइड, ठीक है। डेबिट क्रेडिट लिख दो, debit credit particular amount, okay. Opening stock, opening stock बताओ क्लास कितना है? ओपनिंग स्टॉक आपको दे रखा है एक लाख पैंसठ हजार का, ओपनिंग स्टॉक एक लाख पैंसठ हजार का दे रखा है। बिल्स पेबल लायबिलिटी है, सेल है छह लाख पैंतीस हजार का, सेल दे रखा है आपको छह लाख पैंतीस हजार का, सेल्स आपको दे रखा है छह लाख पैंतीस हजार और परचेज दे रखा है four lakh sixty eight thousand five hundred, ठीक है। तो एक बात बताओ, four lakh sixty eight thousand five hundred से घटा दोगे आप परचेज रिटर्न तो आपका आ जाएगा नेट परचेज। और सेल्स रिटर्न भी आपको दे रखा है, मैं क्वेश्चन में दिखा देता हूँ, रिटर्न इनवर्ड पैंतालीस सौ दे रखा है, तो भी घटा दोगे तो छह लाख तीस हजार पाँच सौ आ जाएगा, मतलब छह लाख पैंतीस और माइनस घटा दोगे चार हजार पाँच सौ, छह लाख तीस हजार पाँच सौ। आप चेक कर लो जो जो मैंने लिखा है, ये रहा रिटर्न इनवर्ड चार हजार पाँच सौ हो गया, सैलरी लिख लिया, डिस्काउंट लिख लिया, interest on investment, opening stock एक लाख पैंसठ हजार, अब सेल्स भी हमने लिख लिया छह लाख पैंतीस हजार और ये परचेजेस भी हमने लिख लिया चार लाख अड़सठ हजार पाँच सौ। तो बचा क्या? बिल पेबल, तो बिल्स पेबल लाइबिलिटी है, वेजेस ट्रेडिंग में डेबिट साइड आएगा, कैश इन हैंड असेट है और सन्ड्री क्रेडिटर क्या है क्लास लाइबिलिटी। तो बस जितनी चीजें यहाँ पे आपने देखी है एक एक करके आपने उसे लिख देना है बस, ओके। तो यहाँ पे कैरिज इनवर्ड हमने लिख दिया है, वेजेस ट्रेडिंग में लिख लेते हैं, ट्रेडिंग की चीजें ट्रेडिंग में लिख दो आप। वेजेस, तो जो वेजेस आपको दे रखा है वो पच्चीस हजार का दे रखा है, वेजेस, वेजेस दे रखा है पच्चीस हजार का। उसके बाद बिल्स पेबल ये सब हम लिख देते हैं क्लास वहाँ पे लाइबिलिटी में, ये रही लाइबिलिटी। हालांकि पीएनएल में ज़्यादा कुछ आया नहीं, छोटा क्वेश्चन था, बट कोई बात नहीं, आपने फॉर्मेट बड़ा बना के चलना है, तो कुछ मतलब जगह खाली बच जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन छूटना नहीं चाहिए ना, ऐसा होना कि कंजस्टेड हो रहा है। बिल्स पेबल पचास हज़ार है, सेल परचेज हो गया, वेजेस हम लिख लिया, कैश इन हैंड अठारह हज़ार, सन्ड्री क्रेडिटर्स, सन्ड्री क्रेडिटर्स एक लाख, और कैश इन हैंड आ गया, कैश इन हैंड अठारह हज़ार, कैश इन हैंड अठारह हज़ार। तो ये हमने सारी की सारी चीज़ें यहाँ पर लिख ली एक एक करके। तो अब हमें क्या करना है, सबसे पहले हम क्या करेंगे, टोटलिंग लगाएंगे ट्रेडिंग की। ट्रेडिंग की सबसे पहले टोटलिंग, देखो हमने एक एक करके सारा चीज़ देखो यहाँ पे लिख लिया है, है ना। तो हम ट्रेडिंग की टोटलिंग लगाएंगे सबसे पहले। तो ये रहा ट्रेडिंग अकाउंट, सबसे पहले ट्रेडिंग अकाउंट टोटलिंग लगाओ, बिकॉज ट्रेडिंग का जीपी पीएनएल अकाउंट का ओपनिंग बनेगा। तो ये रहा क्लास, टोटलिंग लगा के देख लेते हैं कितना हमारा आंसर आ रहा है। छः लाख तीस हज़ार पाँच सौ, छः लाख तीस हज़ार पाँच सौ plus one lakh eighty two thousand one hundred, तो ये आएगा आठ लाख बारह हज़ार छः सौ, ये आएगा आठ लाख बारह हज़ार छः सौ। और इस आठ लाख बारह हज़ार छः सौ में से हम माइनस करेंगे, सबसे पहले तो four lakh sixty eight thousand five hundred का आपको परचेज दे रखा है, ठीक है। ये परचेज है बेटा, यहाँ पे थोड़ा सा ना, यहाँ पे ये परचेज है, ओपनिंग स्टॉक ये है, इसमें से ग्यारह सौ आपने माइनस करना है, ठीक है। Four lakh sixty eight thousand five hundred minus कर दोगे ग्यारह सौ, तो आ गया four lakh sixty seven thousand four hundred. तो बेटा सुनो, कहीं इसमें आप कंफ्यूजन में मत आना, ओपनिंग स्टॉक ये रहा और परचेजेज ये रहा, परचेज ये रहा, परचेज रिटर्न जो है माइनस कर दिया मैंने, ठीक है। तो ये होगा four lakh sixty six thousand, sixty seven thousand four hundred plus eighty five hundred plus twenty five thousand और वन लाख सिक्सटी फाइव थाउजेंड, तो ये आ रहा है six lakh sixty five thousand nine hundred. घटा दोगे आप एक लाख आठ लाख बारह हजार छः सौ से, तो one four six seven double zero, तो ये आपका आ गया to gross profit, to gross profit one lakh forty six thousand seven hundred. आप चेक कर सकते हो class, one lakh forty six thousand seven hundred ये आपका ग्रॉस प्रॉफिट आ गया। अब आता है नेट प्रॉफिट पे। अब इस ग्रॉस प्रॉफिट को आप क्या करोगे, इधर भेज दोगे बाई साइड ना, लॉस होता है डेबिट साइड भेज, मतलब जो भी ट्रेडिंग का आंसर आएगा वो पीएनएल में ओपनिंग बैलेंस बनेगा one lakh forty six thousand seven hundred. अब इसमें और तो कोई चीज़ है नहीं, तो आप टोटलिंग कर लोगे one lakh forty seven thousand seven hundred, one lakh forty seven thousand seven hundred. सिर्फ आपका बेसिक क्वेश्चन है कि कौन कौन सी चीज़ें कैसे आप पुटअप करते हो ना, कैसे आप इसकी पोस्टिंग करोगे। तो one lakh forty seven thousand seven hundred में से माइनस कर दोगे आप, एक एक करके सब कुछ घटा देते हैं, देखते हैं क्लास कि कितना आंसर आता है।
ये तीन हज़ार था ना डिस्काउंट अलाउड, ठीक है, 86,600 हमारा आंसर आ गया। और ये आएगा टू नेट प्रॉफिट, और जो नेट प्रॉफिट है वो कैपिटल में प्लस होगा, यानी कि अगर आपका ट्रेडिंग गलत होगा तो ऑब्वियस है पीएनएल भी गलत आएगा, और अगर पीएनएल भी गलत है तो ऑब्वियस है आपकी बैलेंस शीट भी टैली नहीं करेगी। तो 86,600 आपने ऐड करना है, प्लस तीन लाख पचास हज़ार माइनस सिक्सटी फाइव हंड्रेड करोगे, four lakh thirty thousand one hundred आएगा ये, यानी कि आपकी कैपिटल आ गई कितनी, four lakh thirty thousand one hundred. इसमें आप ऐड कर दोगे, ये डेढ़ लाख है तो five lakh eighty thousand one hundred, five lakh eighty thousand one hundred. और अगर हम इसको जोड़ के देखें तो देखते हैं क्लास की इतना आ रहा है या नहीं आ रहा, चेक कर लेते हैं। करेक्ट है, five lakh eighty thousand one hundred. तो ये हो गया क्लास आपका पूरा का पूरा बैलेंस शीट, और इस तरीके से आपका क्वेश्चन जो है वो पूरी तरीके से हो गया टैली। यानी कि जो क्वेश्चंस आपको दिया जाता है, जैसे ये क्वेश्चन है, तो आपको इस क्वेश्चन को पूरा का पूरा पढ़ना है, अंडरस्टैंड करना है कौन सी चीज़ कहाँ जाती है। कोई नई चीज़ आपको देखने को मिल सकती है तो अपना आइडिया लगाना कौन सी चीज़ कहाँ जाती है। हालांकि आप जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे चीज़ों से खुल जाओगे कि हाँ आप समझ जाओगे कौन सी चीज़ कहाँ पे आती है और आप कर लोगे। तो आई होप ये क्वेश्चन आपका हो गया, और आपका ये आंसर भी जिन्होंने नोट नहीं किया है वो स्क्रीनशॉट ले लो, मैं एक बार दिखा देता हूँ, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो और कॉपी में अच्छे से मेंटेन कर लो जिन्होंने अभी तक नोट नहीं किया है। पी एंड एल भी देख लो, इसका स्क्रीनशॉट ले लो जिन्होंने अभी तक पी एंड एल मेंटेन नहीं किया, या पॉज करके नोट कर लो, जैसा आपका मन करे आप वैसा कर लो। और जिन्होंने ट्रेडिंग नहीं किया वो ट्रेडिंग कर लो, ये रहा ट्रेडिंग अकाउंट। तो आई होप कि आपको ये क्लास अच्छा लगा होगा, आपको समझ आई होंगी चीज़ें, मैंने काफ़ी बेसिक्स बताया आपको और साथ में आपको अकाउंट बना के पूरा का पूरा दिखाया भी। तो नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं क्लास कुछ और अच्छे क्वेश्चंस के साथ, देन हम एडजस्टमेंट पे चलेंगे। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। जो भी B.Com, BBA, B.Com honours के स्टूडेंट्स हैं उन सबको आप चैनल शेयर कर सकते हो क्लास, उनके लिए डेली थर्सडे और फ्राइडे को वीडियोज आती हैं क्लास शाम को छह बजे। टेक केयर, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।